Hello friends, I am Harish Dembla from Accurate Fortune Astrology. दोस्तों, आज हम बात करेंगे राहु देव की मिथुन लगन के पंचम भाव की प्लेसमेंट के बारे में। आइए जान लेते हैं कि यदि राहु देव पंचम भाव में बैठ जाएँ मिथुन लगन के तो हमें क्या फल देंगे। देखिए दोस्तों, पंचम भाव में सात नंबर राशि है तुला राशि। सात नंबर राशि जो है इसमें राहु को हमने अच्छे ही फल देते देखा है। और सात नंबर राशि काल पुरुष कुंडली में सातवें घर की है, तो यहाँ से वैवाहिक संबंध हम देखते हैं, बिजनेस देखते हैं, और ये एक एयर साइन है। यहाँ राहु का एक नक्षत्र भी मिलता है, स्वाति नक्षत्र। वो नक्षत्र भी एयर का नक्षत्र है, इंडिपेंडेंस का नक्षत्र है। अब पंचम भाव का अगर हम सिग्निफिकेंस देखें तो सबसे पहले तो पंचम भाव जो है हमारी संतान को रिप्रेजेंट करता है, संतान की उत्पत्ति को रिप्रेजेंट करता है। हमारे ये पूर्व पुण्य के बेनिफिट्स का हाउस है कि हमने पिछले जन्म में जो अच्छे कर्म किए हैं उसके अगर हमने बेनिफिट्स यहाँ लेने हैं तो पंचम भाव की स्थिति देखी जाती है। और अगर पिछले जन्म में हमारे कर्म अच्छे नहीं रहे तो हमारा पंचम भाव बिगड़ा हुआ मिलेगा। और दूसरा, पंचम भाव से हम ग्रेजुएशन लेवल की एजुकेशन देखते हैं, पर्टिकुलरली सर्टिफिकेशन और या डिग्री वगैरह। और पंचम भाव से हम अपनी रोमांटिक लाइफ भी देखते हैं, यानी कि लव रिलेशनशिप्स देखते हैं। और पंचम भाव से हम अपनी बुद्धि भी देखते हैं। और ये क्रिएटिविटी का घर है। हम अपना क्रिएटिव एक्सप्रेशन जो है, हम किस तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं, वो, वो भी पंचम भाव से देखते हैं। पंचम भाव का संबंध कला से है, क्रिएटिविटी से है, आर्ट से है, एक्टिंग से है, सिनेमा से है। और पंचम भाव से आ, हम बहुत अच्छी चीज़ें देखते हैं। ट्राइन हाउस है ये, यानी कि यूँ कहना चाहिए कि जो किसी भी कुंडली में पंचम एंड नवम भाव, ये दोनों बहुत ही ऑस्पिशियस घर माने जाते हैं। अब यहाँ राहु आ गया। राहु एक छाया ग्रह है, इल्यूजिव प्लैनेट है, इल्यूजन का कारक है, कंफ्यूज करने का प्लैनेट है, एक अनकन्वेंशनल एनर्जी है, ट्रेडिशनल एनर्जी नहीं है, अनकन्वेंशनल एनर्जी है और एक ऑब्सेसिव एनर्जी है।
तो अब देखिए, एक अनकन्वेंशनल तरीके से चीजें आपकी लाइफ में पंचम भाव की चलेंगी। यानी कि अगर आपकी संतान उत्पत्ति की बात की जाए तो एक नॉर्मल वे में संतान की उत्पत्ति नहीं होती, या तो उसमें डिले रहती है, या ऑब्स्टेकल्स रहते हैं, या सर्जरी का योग बनता है, या सी सेक्शन में जाना पड़ता है, या कभी-कभी अगर राहु के साथ और भी कुछ यहाँ मैलेफिक प्लैनेट्स आ जाएं, या पंचम भाव का जो स्वामी है शुक्र वो बिगड़ जाए, तो हमें कभी-कभी आईवीएफ या आर्टिफिशियल तरीकों से भी अपनी संतान की उत्पत्ति करनी पड़ती है। अब ये पंचम भाव का संबंध रहेगा। हालांकि राहु मित्र प्लैनेट है शुक्रदेव का, लेकिन फिर भी राहु की जो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो इन्फ्लुएंस जरूर करेंगे इस घर को। अब आते हैं पंचम भाव का दूसरा सिग्निफिकेंस लेते हैं। चलो हमने यहां एजुकेशन को ले लिया। अब एजुकेशन यहां पर राहु बड़ी अनकन्वेंशनल वे में आपको नॉलेज वगैरह देगा, सीधी सीधी नहीं देगा, कुछ टेक्निकलिटीज देगा, कुछ टेक्निकल नॉलेज वगैरह आपको यहाँ राहु दे सकता है। अगर आप कुछ इंजीनियरिंग करने के चक्कर में या कुछ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी में कुछ पढ़ाई करने के चक्कर में हैं, कुछ ऑनलाइन करने के चक्कर में हैं, तो यहाँ राहु आपको सपोर्ट करेगा। तो सीधी साधी नहीं है कि जो लोग कर रहे हैं वो आप करेंगे, इसमें कुछ आपके ऑब्स्टेकल्स भी आ सकते हैं। वो तब आएंगे जब शुक्रदेव की प्लेसमेंट कहीं अच्छी नहीं है, नीच का बैठ जाए शुक्रदेव, छठे आठवें में बैठ जाए, तो डेफिनेटली यहां पर प्रॉब्लम्स आ जाएंगी। अगर शुक्र एग्जॉल्टेड साइन में भी बैठ जाए तो भी आपकी एजुकेशन में बाधा क्रिएट करेगा। उसका रीजन ये है कि वीनस राहु को इन्फ्लुएंस करेगा रोमांटिक रिलेशनशिप की तरफ, क्योंकि वीनस एग्जॉल्ट हो गया, उच्च का हो गया, और वीनस जो है it is all about relationships, तो तब भी आपकी एजुकेशन में हर्डल्स आएंगी, आपकी जो एम्बिशन है उसको पूरा करने में दिक्कत आएगी। वीनस का किसी अच्छे घर में बैठना, मित्र राशि में बैठना सबसे बढ़िया। वीनस भाग्य में ही जाके बैठ जाए, एक्सीलेंट हो जाएगा। वीनस इसी राशि में ही आके बैठ जाए, एक्सीलेंट हो जाएगा। हालांकि इस राशि में राहु के साथ वीनस का बैठना भी आपको रोमांटिक रिलेशनशिप में ले जाएगा, और वो भी इंटरकास्ट, इंटर रिलीजन रिलेशनशिप में, आउट ऑफ कास्ट। तो इस तरीके से आपकी एजुकेशन को ये इन्फ्लुएंस करेगा। यदि आप टेक्नोलॉजी में जाना चाहते हैं, राहु संबंधी एजुकेशन लेना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर एजुकेशन में राहु ब्लेस करेगा। और अब आते हैं यहाँ पर तीसरा सिग्निफिकेंस है हमारी रोमांटिक रिलेशनशिप का हाउस है ये। सात नंबर राशि तो है ही इन्हीं चीजों की, सेक्स की, सेंसुअलिटी की राशि है। अब यहाँ रोमांटिक रिलेशनशिप में आदमी फिजिकली इन्वॉल्व हो जाएगा और दूसरा इतनी ऑब्सेशन रहेगी, जहाँ भी यहाँ पर प्रेम संबंध बनेंगे उनके प्रति इतनी ऑब्सेशन रहेगी कि आदमी किसी भी कीमत पे उनको छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं होगा, जब तक राहु खुद ये ऑब्सेशन खत्म ना करे, राहु खुद बिगाड़ ना दे इस काम को। राहु तब बिगाड़ेगा जब शुक्रदेव ठीक नहीं बैठे। तो यहाँ या राहु जिस नक्षत्र में बैठा है उस नक्षत्र का लॉर्ड ठीक नहीं है, या कोई मंगल वगैरह का संबंध बन रहा है राहु के साथ, तो लड़ाई झगड़ा होके रिलेशनशिप बिगड़ जाएगी। लेकिन यहाँ पर राहु बहुत ही एक ऑब्सेसिव रिलेशनशिप देता है, आदमी उसके प्रति रह ही नहीं पाता बिल्कुल, और वो दुनिया से लड़ लेता है, रिश्ते तोड़ देगा, लेकिन वो रिलेशनशिप को मतलब जो है उसमें आगे जाएगा। लेकिन अगर राहु की स्थिति या डिग्निटी यहाँ पर अच्छी नहीं है तो रिलेशनशिप नेचुरल वे में अपने आप ही डिस्टर्ब हो जाएगी, वो एक अलग चैप्टर। लेकिन जब तक रहेगी बहुत ही ज्यादा ऑब्सेशन रहेगा। और अगर सातवें घर से संबंध इसका बन गया, यानी कि शुक्रदेव सप्तम भाव में आके बैठ गए, तो फिर ये रिलेशनशिप मैरिज में भी कन्वर्ट हो जाएगी। लेकिन अगर सप्तम भाव में मूल नक्षत्र में शुक्रदेव बैठ गए तो फिर प्रॉब्लम है, फिर मैरिज हो भी जाएगी, मैरिज में प्रॉब्लम भी रहेगी। हाँ, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में शुक्रदेव आ गए सप्तम भाव में, वो उनका अपना नक्षत्र है तो बहुत बढ़िया है, आपकी इंटरकास्ट रिलेशनशिप चलेगी, लव रिलेशनशिप, उसके बाद शादी हो जाएगी, सप्तम भाव से कनेक्ट हो गया लव लाइफ का। तो इस तरीके से यहाँ राहु बैठा हुआ रिजल्ट्स देगा। लेकिन यहाँ पर आपकी रिलेशनशिप्स जो है वो थोड़े से वॉलेटाइल रहती है, उसमें थोड़ी बहुत ऑब्स्टेकल्स रहती है, ऑब्सेशन भी रहती है, ऑब्स्टेकल्स भी रहती हैं, और इंटरकास्ट या इंटर रिलीजन आपकी रिलेशनशिप्स रहती हैं। अब यहाँ आते हैं हम, बुद्धि का घर है ये, पंचम भाव हमारी बुद्धि का घर है। तो यहाँ पर आदमी को राहु क्लेवर बना देगा, श्रूड बना देगा, डिप्लोमेटिक बना देगा, मैनिपुलेटिव बना देगा, थोड़ा बहुत झूठ सच सब इंसान बोलने वाला होगा, चालाक चतुर होगा। तो इस तरह का ही आपका एक्सप्रेशन रहेगा। और आगे देखते हैं यहाँ पर आपका पास्ट लाइफ कर्मा।
अब पास्ट लाइफ कर्मा में यहाँ आपको ये देखना पड़ेगा, वैसे तो यहाँ पे बैक रहता है थोड़ा, राहु यहाँ बैठ जाए तो पे बैक रहता है। यहाँ ऐसा माना जाता है कि कुछ आप पास्ट लाइफ कर्मा का पे बैक करने आए हो, you have to suffer because this is very auspicious house. और यहाँ राहु का आना आपको कुछ ना कुछ दुख दर्द जरूर देगा, कुछ इमोशनल अटैचमेंट्स में, कुछ एजुकेशन में, कुछ आपको आ, संतान की उत्पत्ति में कुछ ना कुछ परेशानियाँ यहाँ रहेंगी, क्योंकि ये राहु है, ये अनकन्वेंशनल प्लैनेट है, ये सीधी सीधी चीजें नहीं देता, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम। अब ये घर जो है हमारे अनसर्टेन गेन्स का भी घर है। अनसर्टेन गेन्स का मतलब कोई भी गेन्स जो आपको सडनली मिलते हैं, स्टॉक मार्केट भी उसमें आ जाता है, लॉटरी सट्टा वो उसमें आ जाता है। तो राहु इस इंसान को इस तरह की टेंडेंसी भी देगा कि यार स्टॉक मार्केट में काम करते हैं, यार इस पर्टिकुलर स्पेकुलेटिव मार्केट में उतरते हैं, ठीक है ना। आजकल जो भी चल रही हैं चीज़ें, जो लेटेस्ट चीज़ें चलती हैं, उसमें राहु घुसा देता है, चाहे वो आ, कोई क्रिकेट की गैम्बलिंग हो, चाहे दूसरी हो, चाहे स्टॉक मार्केट की हो, उस वो टेंडेंसी उस तरह की देता है। और आदमी जब इंडिपेंडेंट हो जाता है तो उसमें ज़रूर घुसने की कोशिश करता है। तो इस तरह से राहु यहाँ इन्फ्लुएंस करता है हमें। अब इसमें राहु के अच्छे फल मिलेंगे या खराब फल मिलेंगे, इसको देखने के लिए आपने ये देखना है कि शुक्र की प्लेसमेंट कहाँ है, डिस्पोजिटर की प्लेसमेंट कहाँ है। डिस्पोजिटर अगर अच्छा बैठा हुआ है तो राहु यहाँ अच्छे फल देगा, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे चीजें चलेंगी लेकिन अल्टीमेटली अच्छे फल देगा। और अगर शुक्रदेव की प्लेसमेंट खराब हो गई तो राहु यहाँ पर बुरे ही फल देगा। और दूसरी चीज ये है कि राहु किस नक्षत्र में बैठा हुआ है, ये बिल्कुल फंडामेंटल दो चीजें आपने देखनी है। राहु किस नक्षत्र में बैठा हुआ है और अगर उस नक्षत्र का स्वामी वेल प्लेस्ड है तो फिर राहु के यहाँ अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और अगर नक्षत्र का लॉर्ड ही इल प्लेस्ड है या बहुत ही खराब बैठा हुआ है तो यहाँ पर परेशानियाँ मिलेंगी। राहु के साथ मंगल बैठ जाए, मंगल की दृष्टि आ जाए एक दूसरे पे, तो यहाँ पर डिस्टर्बेंसेस ज्यादा रहती हैं। चंद्र वगैरह राहु के साथ बैठ जाए तो आदमी को परेशानियाँ रहती हैं, साइकोलॉजिकल इश्यूज रहते हैं और मेंटल स्ट्रेस बना रहता है। और तीसरा, अगर सूर्य भी आ जाए तो आदमी की कैरियर में परेशानियाँ रहती हैं। तो नेम फेम में थोड़ा दाग धब्बा लगने का डर रहता है, थोड़ा सा ह्यूमिलेशन रहती है, हेल्थ में भी खराबी रहती है, पिता को भी तकलीफ रहती है, और माँ के साथ बैठ जाए तो माँ को भी थोड़ी सी परेशानी। ये हाउस तो बहुत अच्छा है, लेकिन राहु की कंजंक्शन या आस्पेक्ट अपने एनिमी पे जब भी आता है तो वो उनको कुछ ना कुछ परेशानी करता ही करता है। तो यहाँ पर दोस्तों बैठा हुआ राहु देखेगा आपके नवम भाव को। राहु, अब आपको ये पता लग गया कि राहु अच्छी डिग्निटी में है, यानी कि डिस्पोजिटर भी अच्छा है, नक्षत्र का लॉर्ड भी अच्छा है। तो राहु जब नवम भाव को देखेगा तो नवम भाव से रिलेटेड अच्छे ही रिजल्ट्स देगा, क्योंकि वहां शनि की राशि है, मूल त्रिकोण राशि है, तो आपको हायर एजुकेशन भी दे सकता है, रिसर्च वर्क में ले जा सकता है, टेक्नोलॉजी में ले जा सकता है, फॉरेन ट्रैवल्स करा सकता है, और कुछ ना कुछ आपको आ, कोई आर्टिफिशियल गुरु दे सकता है। राहु जो है ना, वो कुछ ना कुछ जो आजकल गुरु चल रहे हैं मार्केट में, जितने भी गुरु हैं, ये जो लोग किसी न किसी गुरु की फिलॉसफी को फॉलो करते हैं, इस तरह के गुरु देता है। जैसे जो भी मतलब गुरु जो भी आप लेक्चर सुनते हो, स्पीचेस सुनते हो ऑनलाइन या ऑफलाइन, या आश्रम्स बने हुए हैं, तो ये राहु की देन है। राहु इस तरह के किसी गुरु का धारण करवा देता है और मतलब रियल स्पिरिचुअलिटी में ना ले जाके इस तरह के आपको इन्वॉल्व कर देगा किसी फिलॉसफी में। और कभी कभी यहाँ Rahu other than your religion भी फिलॉसफी में इन्वॉल्व कर देता है। जैसे आप हिंदू हो तो आप बुद्धिज़्म को मानने लगो, जैनिज़्म को मानने लगो, या किसी और धर्म में विश्वास, क्रिश्चियनिटी में आ जाओ, तो इस तरह के फल भी यहाँ राहु को देखते देखा गया है। और दूसरा पिता से संबंध भी अगर राहु की डिग्निटी अच्छी है तो ठीक है, पिता से संबंध नॉर्मल चलेंगे आपके, क्योंकि शनि की राशि है वो राहु की यूं समझो कि अपना ही एक घर है। और अगली दृष्टि राहु की पड़ेगी ग्यारहवें भाव पे। ग्यारहवें भाव पे मंगल की राशि है, वहां पर थोड़ी इंस्टेबिलिटी देता है राहु। आपकी नौकरी बार बार बदलवाएगा, इनकम में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा, लेकिन राहु की बेसिक नेचर ग्रीडी प्लैनेट है राहु। तो अगर मंगल की स्थिति बहुत मजबूत है तो फिर यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, आप पैसा वैसा अच्छा कमाओगे और राहु बड़े गेन्स भी दिलवाएगा। मंगल की स्थिति देखना बहुत ज़रूरी है। और नवम भाव के फल देखने के लिए भी आप थोड़ा सा शनि की शनि की स्थिति भी देखना ज़रूरी है।
और लगन पे अगर राहु की दृष्टि पड़ेगी तो लगन में वो राहु अपनी करेक्टरिस्टिक्स देगा। आदमी थोड़ा इल्यूजिव रहेगा, थोड़ा ड्रीमी रहेगा, एरी रहेगा, मतलब हवाई किले बनाने में तेज होगा, बातचीत करने में फास्ट होगा, क्योंकि राहु की लगन पे दृष्टि आ गई। तीन नंबर उच्च की राशि है उसकी, उसके प्लान्स बड़े होंगे, बातें बड़ी होंगी, आइडियाज बहुत ज़्यादा होंगे, झूठ सच सब चलेगा। तो एक पर्सनालिटी ऐसी बनाएगा जो इन्फ्लुएंसिंग पर्सनालिटी होगी, लेकिन उसमें सारी चीज़ें ठीक नहीं होंगी, कुछ चीज़ें हवाई होंगी, कुछ प्रैक्टिकल होंगी। इस तरह की पर्सनालिटी देगा इंसान को। तो दोस्तों अब देख लेते हैं यहाँ नक्षत्र। देखिए नक्षत्र यहाँ तीन मिलते हैं। पहला नक्षत्र मिलेगा चित्रा नक्षत्र, जो मंगलदेव का। अगर राहु मंगलदेव के नक्षत्र में है तो ज्यादा कंफर्टेबल नहीं होता राहु, लेकिन मंगल की प्लेसमेंट अगर बहुत अच्छी है तो मंगल फिर राहु से यहाँ काम ले लेता है। Mars will influence, Mars will decide के राहु किस तरह के यहाँ फल दे। और उसके दो चरण मिलते हैं, तीसरा और चौथा चरण। और मंगल की स्थिति अगर खराब है चार्ट में तो यहाँ खराब फल मिलेंगे और ऑब्स्टेकल्स मिलेंगे, पांचवा घर थोड़ा डिस्टर्ब हो जाएगा। और दूसरा यहाँ पर नक्षत्र मिलता है दोस्तों स्वाति, जो राहु का अपना ही नक्षत्र है। स्वाति नक्षत्र में राहु निरंकुश हो जाता है, इंडिपेंडेंस का नक्षत्र है, वो किसी की नहीं मानता, अपनी चलाता है, अपनी, अपना ही डिसीजन, खुद अपने डिसीजंस लेके जिंदगी को आगे बढ़ाता है। तो थोड़ा सा ऐसा नक्षत्र है ये, इसमें किसी की चलती नहीं है, माँ बाप की भी नहीं चलती, और आदमी बहुत ही इंडिपेंडेंट होता है, हर चीज़ में उसके फैसले बिल्कुल अलग होते हैं और इंडिपेंडेंट होते हैं। Rahu becomes very powerful in Swati nakshatra. लेकिन उसमें आपको नक्षत्र तो राहु का अपना ही है, उसमें अगर शुक्रदेव अच्छे बैठे हुए हैं तो अच्छे ही रिजल्ट्स यहाँ मिलेंगे, लेकिन थोड़ा सा आदमी हवाई रहता है, थोड़ा सा ड्रीमी रहता है, फंटेसी लवर रहता है, और कभी-कभी यहाँ स्वाति नक्षत्र में इंसान दूर निकल जाता है एजुकेशन के मामले में, यानी कि दूसरे कंट्रीज में भी निकल जाता है। और तीसरा नक्षत्र है विशाखा, उसके यहाँ तीन चरण मिलेंगे आपको, पहला, दूसरा, तीसरा, यानी कि वो मिलेगा आपको बीस से तीस डिग्री तक, और स्वाति आपको मिलेगा 6.4 डिग्री से 20 डिग्री तक। तो विशाखा नक्षत्र जुपिटर का है, जुपिटर के नक्षत्र में अगर राहु बैठ जाए और जुपिटर की प्लेसमेंट अच्छी हो जाए तो कई चीज़ों में चीज़ें संभल जाती हैं, because Jupiter is a very auspicious planet. उसमें आपकी एजुकेशन, एजुकेशनल ट्रैक भी संभल, उसमें राहु की जो अपनी क्वालिटीज़ हैं वो थोड़ी सी डाइल्यूट हो जाती हैं और जुपिटर इन्फ्लुएंस करता है। अब उसमें देखो एक मैलेफिक एनर्जी के साथ एक सात्विक एनर्जी आ गई। जुपिटर आपको विजडम भी देगा, अच्छे काम भी करवाएगा, औलाद में भी ब्लेस करेगा, और थोड़ा जो आपका लव लाइफ चलेगी वो भी किसी ऐसे इंसान के साथ चलेगी जो बिल्कुल out of caste, out of religion नहीं है। आउट ऑफ कास्ट हो सकता है, थोड़ा बहुत इधर उधर हो, तो जुपिटर का इन्फ्लुएंस इन चीज़ों को रोकने की कोशिश करेगा और एजुकेशन ट्रैक में भी इंसान अच्छा रहेगा। तो जुपिटर की प्लेसमेंट लेकिन अच्छी होनी चाहिए, किसी ऑस्पिशियस हाउस में होनी चाहिए। अगर जुपिटर एग्जॉल्टेड ही बैठ गया तो फिर तो ये घर ही ठीक हो गया। दूसरे घर में जुपिटर आ गया और दूसरे घर से जुपिटर की जो दृष्टि है वो तो इस पे दो तीन चार पाँच छः इस पे नहीं आएगी, लेकिन एग्जॉल्टेड जुपिटर अगर आ गया तो फिर राहु यहाँ पर आपको गेन्स भी अच्छे देगा, आपको स्टॉक मार्केट में फ़ायदे भी देगा, वेल्दी भी बनाएगा, एजुकेशनल ट्रैक भी अच्छा रहेगा, तो चीज़ें बहुत अच्छी चलेंगी। तो इस तरीके से आपने इसको एनालाइज करना है। This is all for the day and उम्मीद करता हूँ ये प्लेसमेंट आपको अच्छे से समझ में आ गई है। If you are liking our videos please try to subscribe our channel और else will see you tomorrow. Thank you very much once again. Take care of yourself and your family. Have a nice time. Goodbye.